पाट पच्चीज समवाद लेखन डायलोग राइटेंग किनी भी दो व्यक्तियों के पारसपरिक आपस में आपचारिक पाथचीव को ही समवाद कहते हैं नाटक, कहानी या कथा के विकास में समवाद, विशीष्टा सहायग होते हैं समवाद लेखते समय या याद रखना चाहिए कि समवाद की भाशा पात्रा नखूल होनी चाहिए समवाद संग्शित, सरल और रोचक होना चाहिए इन सब बातों के साथ एक महत्वपूर्ण तथ्य या है कि एक बार समवाद लेखन का विशे एक ही हो अर्थात लिखे गए सभी समवाद एक ही विशे की ओर संकीत करते हो उदारलार्थ एक समाज के सबसी च्वलंत मुद्दे प्रश्टा चार पर दो पड़ोसनों में समवाद निधी क्या बात है सुनिधी आजकल तुम कुछ परिशान से दिखाए पड़ती हो सुनिधी क्या बताऊ निधी नगर निकम वालों ने तंग कर रखा है निधी बात क्या है किसलिए तंग कर रखा है सुनिधी क्या कहूं दस दिन पहले हाउस टाक्स चमा करने की नोटिस मिली उसमें देखा तो पिछले साल का दुगना टाक्स आया है निधी, पिछली साल का दुगना, ये कैसे? मकान तो तुम्हारा उतना ही बना है, जितना पहले था, फिर अचानक इतना अधिक टाक्स, इसका क्या कारण हो सकता है? सुनिधी, इसका कारण है रिश्वत, पहले तुगना टाक्स बढ़ा दिया, अब उसे कम करने के लिए रिश्वत मांग रहे हैं, यदि 1500 उन्हें दे दो, तो टाक्स आधा कर देंगे निधी, तो तुमने उन्हें क्या कहा? क्या हा कराई हो? सुनिधी, अभी तो हा नहीं कहा, किन्तु समझ में नहीं आ रहा, क्या करूं? निधी, सुनिधी, हम क्यों ना ब्रश्टाचार निरोधक शाखा चली, वहां अपनी शिकायत दर्च करवाए और उन लोगों को रंगे हाथ पकडवाएं, जो खूंस मांग रहे हैं. सुनिधी, कह तो तुम ठीक रही हो? किन्तु कहीं ऐसा ना हो, कि उल्टे हम ही मुसीबत में पड़ जाएं. निधी, दीको सुनिधी, समाच में फैल रही, इस तरह की बुरायों को खत्म करने के लिए, किसी ना किसी को तो पहल करनी ही पड़ेगी. तो हम ही क्यों ना करें? सुनिधी, शायद तुम सही कह रही हो. चलो, चलते हैं. दू, रेल वी स्टीशन की काउंटर पर आवश्यक सूचना प्राप्त करना. रिशी, श्रीमान जी, कृप्या सुनिए, अधिकारी. कहिए, आप क्या पूछना चाहते हैं? रिशी, नैनिताल चाने वाली काड़ी कितने बचे आती है? अधिकारी, आट बच कर तीस मिनट पर रिशी, और यहां रुपती कितनी देर है? अधिकारी, सिर्फ दस मिनट, आट तीस पर आती है और ठीक आट चालीस पर यहां से चूट चाती है. रिशी, क्या आज गाड़ी सही समय पर आ रही है? अधिकारी, लगता तो नहीं, आज सभी गाड़ियां विलम से आ रही है, न रिशी, अच्छा यहां बताईए कि क्या ततकाल में टिकेट मिल जाएगा? अधिकारी, यह मैं नहीं बता पाऊंगा, आप इसके लिए खिड़की नंबर चार पड़ जाएए. रिशी, जी अच्छा, बहुत-बहुत धन्यवाद. पिता पुत्री में विशे की चुनाफ को लेकर वाग दाला. चारू. पिताची, जबसे परीक्षा परणाम आया है, तबसे मैं बहुत परिशान हूँ. पिता, पर क्यों? तुम्हारी नंबर तो बहुत अच्छे आए है. चारू. नंबर तो अच्छे हैं पिताची, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा. पिता, क्या समझ नहीं आ रहा बेटी? चारू. यहीं पिताची, कि मैं कौन सा विशे लूँ या कौन सा ना लूँ? पिता, यह तो कोई परिशानी की बात नहीं है? चारू. कैसी परिशानी की बात नहीं है? पिता, अरे भई, तुम वेक्य पिता, तो फिर इसमें मुश्किल क्या है? तुम्हें विज्ञान ही लेना चाहिए। पिताजी, आप तो चानते हैं, इस विशे में मेरा मन नहीं लगता। पिता, अच्छा ठीक है, मेरे एक मित्र भी वैक्यानिक हैं। उनसे ही पूछूंगा, आशा है, वे मुझे सही राय देंगे।